Welcome again Chaudhary competition classes. तो आज हम बात करेंगे जो Indian Navy का आपका जो अगस्त वाला बैच है उसका जो आपका जो एग्ज़ाम होना है, किस मंथ में उसका एग्ज़ाम होगा, क्योंकि आज पाँच मई है और आज लास्ट डे है आज का। आज जो कई कैंडिडेट अपना फॉर्म फिल कर देगा उसका लास्ट डे होगा। और अब तक चार लाख अप्रॉक्स आपके फॉर्म फिल किए जा चुके हैं। बहुत सारे कैंडिडेट पूछ रहे थे कि अब तक कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट के फॉर्म फिल किए जा चुके हैं। तो देखिए, करेक्ट डाटा तो आज शाम तक ही पता चल पाएगा, जब आप Indian Navy की जो ऑफिशियल वेबसाइट है बंद हो जाएगी तभी पता चल पाएगा कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट ने इस बार फॉर्म फिल किए हैं। तो अप्रॉक्स चार लाख कैंडिडेट ने अब तक फॉर्म फिल कर दी हैं। तो कहीं ना कहीं जितने ज़्यादा मात्रा में कैंडिडेट द्वारा फॉर्म फिल किए जाएंगे कट ऑफ उतनी ही जाएगी, और जितनी मात्रा में कम कैंडिडेट द्वारा फॉर्म फिल किए जाएंगे आपकी जो कट ऑफ है अलग-अलग राज्य की वह उतनी ही कम जाएगी। देखिए, कहीं ना कहीं कट ऑफ इसी पर वेरी करेगा। तो आज हम बात करेंगे आपका जो Indian Navy का जो अगस्त वाला बैच है 2021 का, उसकी जो एग्ज़ाम होना है किस मंथ में उसका एग्ज़ाम होगा। कुल मिलाकर आपको पता होना चाहिए इसके लिए double A and S S R के लिए कुल मिलाकर करीब करीब डेढ़ साल बाद वैकेंसी Indian Navy द्वारा निकाली गई थी। डेढ़ साल बाद Indian Navy द्वारा वैकेंसी निकाली गई, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ऐसी स्थिति हमको इसमें देखने को मिली, इससे बहुत सारे कैंडिडेट को निराश किया। कहीं ना कहीं कुल मिलाकर केवल और केवल दस हज़ार कैंडिडेट को कॉलअप किया जाएगा। बहुत सारे कैंडिडेट देखिए, मैंने बहुत सारे देखे हैं और बोलते हैं कि मतलब ऐसा कुछ नहीं है। तो देखिए, Indian Navy द्वारा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसमें साफ-साफ मेंशन किया गया है, और जो कुछ नोटिफिकेशन में दिया जाता है अकॉर्डिंग उसके ही थ्रू चलता है सब कुछ। यदि कोई किसी प्रकार की कोई स्थिति बेकार नहीं होती है। देखिए, एग्ज़ाम डिले हो सकता है, इसकी जो मेरिट लिस्ट में लिस्ट के लिए इसमें जो डेट बताई गई है वो डिले हो सकती है, कारण दूसरा है उसका कोरोना वायरस की वजह से वो डिले हो सकती है। लेकिन इसमें जो बताया गया आपकी जो वैकेंसी है डबल ए के लिए 500 बताई गई है, SSR के लिए 2000 वैकेंसी बताई गई है, और आपका जो कट ऑफ बनती है SSR की वो स्टेट वाइज कट ऑफ बनती है। वहीं डबल ए के लिए जो कट ऑफ बनती है आपका ऑल इंडिया कट ऑफ बनती है। तो आज हम देखिए सब कुछ आपको पॉइंट बाई पॉइंट बताने की कोशिश करेंगे, और जो कट ऑफ आपकी जाएगी किस स्टेट के लिए कितनी कट ऑफ जाएगी इसके लिए हम कल वीडियो लेकर आएंगे। आपका चाहे या आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, चाहे आप राजस्थान से बिलोंग करते हो, चाहे आप हरियाणा से बिलोंग करते हो, पंजाब से बिलोंग करते हो, यूपी से, उत्तराखंड से, दिल्ली से, आंध्र प्रदेश से, अर्थात आप भारत के किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, कहीं ना कहीं उस कट ऑफ पर बात करेंगे। आपकी जो मिन आपकी जो मैक्सिमम है और मिनिमम कट ऑफ कितनी जा सकती है, तो कहीं ना कहीं उसके बाद ही पता चल पाएगा कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट द्वारा इस बार फॉर्म फिल किए गए हैं। तो आप यहाँ से देख पाएंगे आपका जो सबसे पहले एक और पॉइंट है, बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे हैं कि इस बार का जो एग्ज़ाम होना है ऑफलाइन होगा या फिर ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। तो सबसे पहले आप अपने माइंड में इस बात को नोट कर लें, आपका जो एग्ज़ाम होना है इस बार ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा। तो जो भी कोई आपसे बोले देखिए यह पैटर्न चेंज होगा, Indian Navy की ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी नया नया नोटिफिकेशन देखने को मिला है, Indian Navy ने चेंज किया अपना शेड्यूल, सभी का आएगा admit card. तो ऐसा कुछ नहीं है, केवल देखिए कहीं ना कहीं बहुत सारे कैंडिडेट खुद समझ रहे हैं वो ऐसा क्यों करते हैं। ये कहीं ना कहीं वो पागल बना रहे हैं आपको, इस चीज़ों में आप ना पढ़ें अच्छा ही होगा। देखिए मैं खुद चाहता हूँ सभी का ही, लेकिन Indian Navy द्वारा जो नोटिफिकेशन दिया गया है उसमें साफ साफ बता दिया गया है कि आपका जो एडमिट कार्ड है ट्वेल्थ में आपका जो परसेंटेज था उसी के बेस पर आपका एडमिट कार्ड वापस आएगा। तो कहीं ना कहीं तो ऐसा तो है नहीं कि दस हज़ार कैंडिडेट को बुलाए जाएंगे और फॉर्म आपके फिल कितने फिल कितने किए गए हैं अब तक चार लाख अप्रोक्स। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो दस हज़ार कैंडिडेट बुलाए जाएंगे और चार लाख अप्रोक्स अब तक आपके फॉर्म फिल किए जा चुके हैं। तो ऐसा तो संभव है नहीं कि सभी का एडमिट कार्ड वह वापस कर देंगे। तो देखिए जो कोई भी आपसे इस तरीके से बोलता है कि Indian Navy द्वारा अभी अभी अपडेट दिया गया है कि सभी का जो एडमिट कार्ड है वापस आएगा, आप इसका जो एग्ज़ाम है इस तरीके से होगा, देखिए कहीं ना कहीं वो आपको पागल बना रहे हैं, आप उनकी बातों में बिल्कुल ना फंसें। आपका जो एग्ज़ाम होना है ऑफलाइन आपका एग्ज़ाम होगा। आप देखिए मैं देखिए मुझे कैसे पता आप यह बोलेंगे, देखिए मुझे भी कुछ नहीं पता है, मैं केवल और केवल नोटिफिकेशन को आपको रीड कर कर बता रहा हूँ। जो कुछ भी होता है नो, नोटिफिकेशन में बस श्योरिटी होती ही होती है, जो नोटिफिकेशन में दिया गया होता है वही सब कुछ श्योर होता है, वही हंड्रेड परसेंट श्योर होता है, वही जेन्युइन होता है। आपसे देखिए देखिए बहुत सारे फेक चलते हैं, ऐसा कुछ है नहीं। तो आप इस नोटिफिकेशन को रीड करें, आपकी समझ में सब कुछ आ जाएगा। जो आपका डबल ए के लिए कुल मिलाकर आपको पता है कि सिक्सटी परसेंट आपका होना चाहिए आपका मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स में, और कहीं ना कहीं आपका एटलीस्ट केमिस्ट्री, बायो या फिर कंप्यूटर में भी सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। तो देखिए आपका जो कट ऑफ है, बहुत सारे कैंडिडेट बोलते हैं कि क्या मैथ, फिजिक्स और केमिस्ट्री के बेस पर हमारा एडमिट कार्ड आएगा। तो देखिए आपका पांच सब्जेक्ट का एग्रीगेट आपका जो होता है परसेंटेज, उसी के बेस पर आपका एडमिट कार्ड वापस लौट कर आएगा। तो आप अपने माइंड में इस बात को सेट कर लें, जो भी कोई कैंडिडेट ज़्यादा जिसके मन में डाउट होगी क्या पीसीएम के बेस पर हमारा एडमिट कार्ड वापस आएगा, तो कहीं ना कहीं ये बात सत्य नहीं है। आपका जो एडमिट कार्ड है पांच सब्जेक्ट के बेस पर आपका एडमिट कार्ड वापस आएगा। पाँच परसेंट पाँच सब्जेक्ट का जो आपका कुल मिलाकर कट ऑफ बनेगा, और जिस कैंडिडेट का ज़्यादा नंबर होगा तो कहीं ना कहीं उस कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट कर दिया जाएगा। तो कब तक शॉर्ट लिस्ट कर दिए जाएंगे और इसका जो एग्ज़ाम है कब करा लिया जाएगा, तो कहीं ना कहीं इसका जो एग्ज़ाम है इस बार बहुत ही जल्द होने वाला है। आप इस माइंड को अपने माइंड में फिट कर लें, बिल्कुल नोट कर लें, इसका जो एग्ज़ाम है बहुत ही जल्द करा लिया जाएगा। देखिए आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, जो पैरा नंबर 18 है, और पैरा नंबर 18 का आप यहाँ से सी जब देखेंगे तो सी में आप यहाँ से देख पाएंगे the merit list will be available on website W W dot join Indian navy dot government dot in twenty third July 2021। अर्थात इसका जो एडमिट कार्ड आपका जो मेरिट लिस्ट है, फाइनल मेरिट लिस्ट है, वह 23 जुलाई 2021 को रिलीज़ कर दी जाएगी। और आज क्या है, आज देखा जाए तो कहीं ना कहीं 5 मई हो चुकी है, तो मई और मई के बाद आपका जून, तो कहीं ना कहीं और जब आपकी जुलाई आएगी तो मई है आपके पास, जून है और जुलाई है, कहीं ना कहीं आपके पास तीन मंथ का समय है। और तीन मंथ बाद अर्थात तीन मंथ से कम का समय मान सकते हैं कि तीन महीने के अंदर आपकी जो मेरिट लिस्ट है Indian Navy द्वारा जारी कर दी जाएगी। यदि किसी भी प्रकार का कोई देखिए कहीं ना कहीं लॉकडाउन नहीं होता है तो, और सब कुछ आपका जो एग्जैक्ट टाइम पर होता है, जिस तरीके से Indian Navy द्वारा नोटिफिकेशन निकाला गया है और सब कुछ टाइम पर करा लिया जाता है, तो कहीं ना कहीं आपकी तेईस जुलाई को ही मेरिट लिस्ट जारी कर दी जाएगी। और कहीं ना कहीं प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि कहीं ना कहीं आपका जो एग्ज़ाम है, देखिए मई में बहुत सारी स्थिति ऐसी है कि सुधरने वाली है और देखिए कहीं ना कहीं जो बीमारी है वो थमेगी, ऐसा है नहीं कि चलती रहेगी। तो कहीं ना कहीं मई में बहुत सारी स्थिति बदलेंगी और आपका जो एग्ज़ाम है जून में कंडक्ट करा दिया जाएगा। तो कहीं ना कहीं आपके पास अब एक मंथ का समय है। और कट ऑफ बता दूंगा मैं आपको, जैसे ही आज पूरा पूरी तरीके से Indian Navy द्वारा फॉर्म फिल करा लिए जाएंगे और कुल मिलाकर कितने फॉर्म फिल किए गए हैं उसी के बेस पर हम बताएंगे आपका जो कट ऑफ है कितना जाएगा, किस स्टेट का कितना कट ऑफ जाएगा। तो तो जो कैंडिडेट पूछते हैं कि ऐसा कहाँ लिखा हुआ है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं पैरा नंबर एट में साफ साफ मेंशन किया गया है कि due to COVID nineteen pandemic, तो कोरोना वायरस जो पेंडेमिक है कहीं ना कहीं उसके कारण कुल मिलाकर दस हज़ार कैंडिडेट को ही बुलाया जाएगा। आप यहाँ से देख सकते हैं रिटन एग्जाम के लिए and PFT. The short listed of candidate for written examination and PFT will be undertaken on the basis of percentage of qualifying examination ten plus two. आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, जो टेन प्लस टू में आपके नंबर होंगे उसी के बेस पर आपकी कट ऑफ बनेगी। तो जिस कैंडिडेट के ज़्यादा नंबर होंगे, ट्वेल्थ में जिस कैंडिडेट ने ज़्यादा नंबर पाएंगे पाए होंगे, तो कहीं ना कहीं उस कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट कर दिया जाएगा। और इस महीने के अंत में अर्थात इस महीने के लास्ट वीक में अर्थात मई के लास्ट वीक में हो सकता है कि Indian Navy द्वारा जिस कैंडिडेट को बुलाया जाएगा उस कैंडिडेट की शॉर्ट लिस्टेड कर दिए जाएंगे। अर्थात किस स्टेट से कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट बुलाने हैं, देखिए ओवरऑल उनको दस हज़ार कैंडिडेट बुलाने हैं और किस स्टेट से कुल मिलाकर कितने कैंडिडेट बुलाने हैं उसी के बेस पर आपकी कट ऑफ बना दी जाएगी। तो आपके मई के लास्ट वीक में Indian Navy द्वारा कहीं ना कहीं देखिए स्थिति अपने फेवर में रहती है, तो मई के लास्ट वीक में आपका शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट कर दिए जाएंगे। और जैसे ही शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट कर दिए जाएंगे तो कहीं ना कहीं उसके 10 से 15 दिन बाद आपका एग्ज़ाम प्रारंभ हो जाएगा। तो जून में आपका एग्ज़ाम होना है। आप देखिए कहीं ना कहीं आपके पास ज़्यादा समय नहीं बचा है। जिस कैंडिडेट देखिए कल हम कट ऑफ पर बात करेंगे, देखिए कहीं ना कहीं कट ऑफ तो ज़्यादा जाने वाली है, क्योंकि आपको पता है कि चार लाख अप्रोक्स आपके फॉर्म फिल किए जा चुके हैं और केवल दस हज़ार कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। तो कहीं ना कहीं फाइट तो है, कंपटीशन तो है, तो आपकी कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। तो जिन कैंडिडेट के मन में डाउट था I think clear हो गया होगा कि आपका जो एग्ज़ाम है जून में कंडक्ट करा दिया जाएगा Indian Navy द्वारा, क्योंकि अगस्त में बैच चला जाएगा यदि स्थिति अपने फेवर में रहती है तो। तो मई में आपका शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट कर दी जाएंगे मई के लास्ट वीक में, और जून में आपका एग्ज़ाम करा दिया जाएगा। और जैसे ही एग्ज़ाम करा दिया जाएगा आपका ऑफलाइन एग्ज़ाम होगा, इस बार ऑनलाइन एग्ज़ाम आपका होना नहीं है। और जो भी कोई कैंडिडेट अब अब तक जिस कैंडिडेट ने अपना फॉर्म फिल नहीं किया है तो वो भी अपना भर सकता है, कोई दिक्कत है नहीं, क्योंकि इस बार कोई फ़ीस नहीं है। तो आप इस बार अपना फॉर्म फिल कर दें और आज लास्ट डेट है और टाइम से पहले अपना फॉर्म फिल कर दें। जय हिंद।